हेलो प्यारे बच्चों, हम करेंगे कक्षा दो हिंदी कार्यपत्रक नंबर अठारह और हमें दिया गया है पाठ नंबर तेरह, suraj jaldi ana ji. तो चलिए कार्यपत्रक को हल करते हैं। प्रश्न नंबर एक, suraj jaldi ana ji, इस कविता को अपने भाई बहन या अपने मित्रों के साथ गाइए। बच्चों, पिछली worksheet में हमने इस पोयम को कर लिया था। अगर आप दोबारा से इस पोयम को देखना चाहते हैं तो आप हमारे वीडियो को देख सकते हैं। प्रश्न नंबर दो, कविता की पंक्तियों को पूरा करिए। अब देखिए यहाँ पर कविता से कुछ पंक्तियाँ ले रखी हैं और इसमें एक शब्द नहीं दिया गया है, उसके बदले खाली जगह छोड़ रखी है, आपको उसमें सही शब्द भरना है। तो चलिए करते हैं। पहला, suraj jaldi ana ji. दूसरा वाक्य देखिए, जमकर बैठा यहाँ कुहासा। कुहासा का मतलब होता है कोहरा या धुंध। तीसरा, सच सच जरा बताना जी। चौथा, कल की बारिश में जो भीगे। तो ये हमने चारों पंक्तियाँ पूरी कर ली हैं। अब देखिए प्रश्न नंबर तीन, नीचे दिए गए कविता के शब्दों में उचित वर्ण भरिए। यहाँ आपको कविता में आए कुछ शब्द दे रखे हैं और उनमें बीच के वर्ण छोड़ रखे हैं। आपको उन वर्णों को भरना है और शब्द को पूरा करना है। तो पहला शब्द पूरा करते हैं, दीवारें। दूसरा, बहाना। तीसरा, सूरज। चौथा, दरवाजे। प्रश्न नंबर चार देखिए, जिस प्रकार जीव जंतुओं के लिए भोजन ज़रूरी होता है उसी प्रकार पेड़ पौधों को क्या चाहिए होता है, अपने शब्दों में लिखिए। तो बच्चों, हमारे आसपास जो जीव जंतु जानवर होते हैं उनको जिंदा रहने के लिए भोजन यानी खाने की ज़रूरत होती है। उसी तरह पेड़ पौधों को भी कुछ चाहिए होता है ताकि वो हरे भरे और जिंदा बने रहें। आपको उन्हीं के बारे में लिखना है। तो पेड़ पौधों को सूरज की रोशनी, पानी, खाद चाहिए होती है। इसीलिए हमें सूरज की रोशनी, पानी और खाद का प्रबंध कर देना चाहिए। प्रश्न नंबर पाँच देखिए, नीचे दिए गए चित्रों को देखकर बताओ यह किस किस समय का सूरज है। अब यहाँ पर आपको तीन चित्र दे रखे हैं और उन तीनों चित्रों में देखकर आपको बताना है कि यह किस समय का सूरज है। तो पहला चित्र जो है वह सुबह के समय का है, दूसरा चित्र दोपहर के समय का और तीसरा चित्र शाम के समय का है। बच्चों, ये हमने worksheet कंप्लीट कर ली है और विषयों की worksheet के आंसर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।